नमस्कार मैं संकेत और आप देख रहे हैं MN TV NPR, CAA और NRC के विरोध में देश में माहोल जो है वो गर्माया हुआ है जगा जगा आंदोलन चल रहे हैं महिलाए सडक पर है 29 जनवरी को भारत बंद भी किया गया था और इसी माहोल में RSS की तरफ से एक बयान आया है कि आदिवासी जनगनना में अपना धर्म जो है वो हिंदु लिखे RSS का ये बयान इसी माहोल में क्यों आया है क्या इसके पीछे कोई शडियंत्रे चिपा हुआ है इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ आज प्रेमकुमार गेडाम जी है जो की राष्ट्रिय संयोजक है राष्ट्रिय आदिवासी एकता परिशत के उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि इस बयान का असली मतलब क्या है प्रेमकुमार जी स्वागत है MNTV पर धन्यवाद क्या लगता है आपको इक इस वज़े से ये बयान RSS की तरफ से दिया गया है पहली बात तो RSS की तरफ से जो बयान दिया गया है आदिवासीों को हिंदू लिखने के लिए जनगन नामे तो मैं एक बात RSS के भी लोगों को बताना चाहता हूँ और खास करके आदिवासी समाज को भी ये बात मैं बताना चाहता हूँ कि हिंदू और आदिवासी शब्द का दूर दूर तक किसी भी प्रकार का कोई नाता नहीं है कोई रिस्ता नहीं है कुछ भी नहीं है दूसरी बात मौन भागवर जी जो आदिवासियों को हिंदू लिखने लिखाने की जो बात कर रहे है तो 26 जन्वरी 1950 के पहले हमारी कोई पैचान नहीं थी और 26 जन्वरी 1950 में जब सविधान लागू हुआ तो सविधान में हम लोगों को पैचान दी गई आर्टिकल 342 में और वो पैचान है शेडूल ट्राइप के नाम पर जिसमें करीबन 800-800 आदिवासियों की देशभर की जातिया है अब ये पैचान की व्यक्या बनाई गई थी सविधान निर्माताओं के द्वारा और वो व्यक्या ये थी कि जो एजुकेशनली बैकवर्ड जो सोशेली बैकवर्ड जिन में ट्राइबल ट्रेट के गुन है जिन में डिस्ट्रिक कल्चर है जिन में टेरिटोरियल पजेशन है उन लोगों को भारत में आदिवासी कहा गया है शेडूल ट्राइप कहा गया है तो मुझे बड़ा हैरानी होती है कि जब डॉक्टर मोहन भागवजी के द्वारा जब ये बयान दिया जा रहा है आदिवासियों को हिंदु लिखाने का तो डॉक्टर मौन भागवत जी डॉक्टर है पंडित आदमी है विद्वान वेकती है लेकिन उनको ये बात समझ में कैसे नहीं आ रही मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि जब सविधान में ये पैचान हम लोगों को दी गई है कि शेडूल ट्राइब के नाम पर और वो आदि लेकिन ये शडियंत्र पुर्वक आदिवासियो को हिंदू बनाने का कारेकरम क्यों किया है जारा ये जानना बहुत जरूरी है पहली बात सविधान में अधिकार कैसे मिले तो सविधान में अधिकार मिले आइडेंटिटी के आधार पर और ये जो आइडेंटिटी है ये जो पैचान है आदिवासियों की ये पैचान कश्टमरी लौ की वज़े से कश्टमरी लौ क्या ह जो कला, सभ्वेता, संस्कृती, अस्तित्व, पैचान, रोडी, परंपरा ये जो कल्चर है आदिवासियों का ये कल्चर आदिवासियों का अन्य जातियों से भिन्न है, अलग है, मेल नहीं खाता है इसलिए ये हमारे कश्टमरी लाँ आदिवासियों के अलग कश्टमरी पर आदिवासियों को सविधानिक अधिकार मिले। आर्टिकल 241 में पाचवी अनुसूची स्वायत्त शासन और आर्टिकल 242 में छटवी अनुसूची मालकियत का अधिकार यानि जल जंगल जमीन का मालक। अब पाचवी अनुसूची में एक मौलिक बात लिकी हुए है धारा पाचवी दो में कि आदिवासियों की जमीन गहरादिवासि नहीं खरीद सकता। तो फिर आरेसेस के लोगों ने प्लान बनाया कि अगर जल जंगल जमीन आदिवासियों से छिनना है क्योंकि 90 प्रकार के दातु है वो जमीन के अंदर और सविधान कहरा है उसका मालक आदिवासिये अगर वो छिनना है तो भी आदिवासियों को गैर आदिवासियों को गैर कर रहे हैं तो मेरी यही बिंती है तमाम भारत के आदिवासी भाईयों को कि वो जो अभी एक एप्रिल से एक एप्रिल 2020 से जो NPR याने National Population of Registered याने जनगन्ना जो शुरू होने जा रही है तो मैं तमाम आदिवासीों से अपिल करता हूं कि वे हिंदू ना लिखे अगर आप लोगों ने हिंदू लिखा तो निच्छीत रूप से पैचान समापत हो जाएगी पैचान अगर समापत हो जाएगे और सविधानिक अधिकार अगर समापत हो गए तो फिर Reservation in Promotion, Reservation in Education, Reservation in Service, Reservation in Politics, शिक्षा का अधिकार, नवकरी का अधिकार, आरक्षन ये सारे मुलभू अधिकार समापत हो जाएगे अगर हिंदू शब्द लिखने से ये सारा सत्यानाश होने वाला है इसलिए NPR में बहुत सारे अधिकारी आदिवासी लोगों के घर में जा सकते हैं तो उनको भी ये बात आदिवासी भाईयों ने समझाने हैं कि हमारा धर्म हिंदू ना लिख ये सविधानिक अधिकार इससे खत्म हो जाएगे और एक बात मैं आदिवासी भाईयों को बताना चाहता हूं कि बहुजन करांती मोर्चा ये जो एक मंच बनाय गया है इस देश में लाखो संगठनाव को इखटा करने के लिए और उसके राष्टिय संयोजक वामन मेश्रा साब के द्वारा ये ऐलान किया गया 25 मार्च 2020 को NPR बाईकॉट अंदोलन तो और उनोंने 29 तारिक को भारत बंद का भी आवान उनोंने किया था तब बड़े पैमाने पर हम आदिवासी लोग उस भारत बंद में सामिल भी थे और सफल भी किये तो उसी प्रकार से NPR बंद है और 25 मार्च को ही जो NPR बाईकॉट अंदोलन है उसमें तमाम आदिवासी लोग हम लोग उसमें समर्थन भी दे रहे हैं और साथ-साथ में उस अंदोलन में सहबागी है और आखरी मैं इतना ही कहना चाहता हूँ RSS के लोग आदिवासीों को गहरादिवासी बनाने का कारेकरम कर रहे हैं क्योंकि आदिवासी अगर गहरादिवासी बन गया तो निच्चीत रूप से आदिवासीों का स्वायत शासन खतम किया जा सकता है उनको जल जंगल जमिन के अधिकार से वन्चित किया जा सकता है और company भारत में आएगी तो जमिन चाहिए और पानी चाहिए और वो सारा का सारा आदिवासी के पास है तो इसलिए आदिवासी ओ को जल जंगल जमिन से बेदकल करना उनकी पहचान समाप्त करना यह सारा जो मामला जो है यह पहचान से जुड़ा हुआ है पहचान बचेगी बरकरा रहेंगे जैसे 13 परवरी को सुप्रीम कोट ने जज्मेंट दिया कि 10 राज्य के 11 लाक आदिवासियों को जंगल खाली यानि उनकी जल जंगल जमिन खाली करने का जो आदेश दिया गया है तो अगर इतना बड़ा शडियंत्र इस देश में अगर हो रहा है तो ये महन भागव जी का बयान अभी जो NRC CA और NPR जो का चर्चा जो चल रहा है या भारत में जो बवाल चल रहा है उसी के बिच में ये बयान आना कि आदिवासियों को हिंदू लिखने के संदर्ब में तो ये आदिवासियों की पैचान समाप्त करने का कारेक्रम है अधिकार समाप्त करने का कारेक्रम है, अस्तित्व समाप्त करने का कारेक्रम है, अगर ये सत्त समाप्त अगर हो गए, तो प्रमुग दो चीजे होने वाली है, एक तो आदिवासियों को वोट के अधिकार से वन्चित किया जाएगा और दूसरा, आदिवासियों को डिटेंशन क्याम में धकेला जाएगा तो इससे बहुत बड़ा खत्रा आने की संभावना हम आदिवासियों के उपर है तो इस संदर्ब में हम लोग पूरे देश भर में जागरती और जनजागरण का भी कारेक्रम हम लोग करने वाले हैं और साथ-साथ में आदिवासी भा हम पर सविधान में किसी भी प्रकार की कोई आर्टिकल नहीं है जिससे हमें सविधानिक अदिकार मिल रहे हैं हमें सविधानिक अदिकार केवर और केवल मात्र हमारे पैचान के आधार पर मिल रहे हैं और वो पैचान है हमारी आदिवासी जिसको सविधानिक शब्द में कह आ गया है शेडूल ट्राइब तो इसको हमें बरकरार रखना है और NPR बाइकाट अंदोलन में ज्यादा से ज्यादा संक्या में हम लोगों को सामिल होना है धन्यवार शुक्रियाक प्रेम कुमार जम से बात करने के लिए समाच की महतपूर घटनाओं की जानकारी के लिए MN TV को सस्क्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को दबाए ताकि आपको हर महतपूर जानकारी मिलती रहे